बापू नगर उद्यान और बापू नगर सरोवर को लाखों रुपए खर्च कर नगर पालिक निगम bhilai ने इस पार्क का निर्माण कराया था, लेकिन अब यह पार्क गोबर के कंडे बनाने के काम आ रहा है।
आप जो नज़ारा स्क्रीन पर देख रहे हैं वो है बापू नगर में निर्मित पार्क का। जी हां, हम बताना चाहेंगे और दिखाना भी कि लगभग चार वर्ष पूर्व निर्मित किया गया ये पार्क अव्यवस्थाओं की मार देखरेख के अभाव में झेल रहा है। लाखों रुपए की लागत से निर्मित ये पार्क शुरुआती दौर में काफ़ी सुर्खियों में रहा था, पर वहीं अब देखरेख के अभाव में असामाजिक तत्वों में घिरा हुआ है। बच्चों के लिए यहाँ झूले की व्यवस्था, फिसल पट्टी आदि तो की गई थी, जो अब जर्जर होकर अपनी पहचान खो चुके हैं। पेड़ पौधे हरियाली से पहचान खोकर सूखे हो गए हैं। कचरा गंदगी से अटा पड़ा इस पार्क में लाइट व्यवस्था नहीं होने के कारण रोज रात ये असामाजिक तत्वों का गढ़ बन जाता है। आलम ये हो जाता है कि रात के समय यहाँ से गुजरते लोगों को असामाजिक तत्वों और गुंडों का भय लगातार सताता रहता है। वार्ड के लोगों ने मीडिया के समक्ष अपनी प्रतिक्रिया पार्क को लेकर दी है।
मेरे हिसाब से तो यहाँ पर अभी देखने के हिसाब से ऐसा लगता है कि यहाँ साफ़ सफाई नहीं होता है। अब ये पार्षद ध्यान नहीं देता है या यहाँ के जो वर्कर वो ध्यान नहीं दे रहे, क्या है ये नहीं मालूम भाई पार्षद क्या बोलता है क्या नहीं, हमको उसके बारे में जानकारी नहीं है। हम देख रहे हैं उसको बता रहे हैं। कुछ नहीं है, देखो ना कैसे दिख रहा है सब, देख रेख तो नहीं है फिलहाल।
सर यहाँ पे तो पेड़ का पौधे का पानी देने दिया जा नहीं रहा है। लाइन का कलेक्शन भी है नहीं। कम से कम गार्डन में गार्डन में तीस लाइट लगा होगा। तीस में से कम से कम शाम को चार लाइट जलता होगा। हाँ आते हैं हफ्ते में दो दिन नगर निगम वाले। हाँ टूट गया है, मोटर है, मोटर का बोर का व्यवस्था दिया गया था पहले, जब इस समय नया नया पार्क बना था। ये पार्क गया, मोटर भी नहीं है उसमें, कनेक्शन भी नहीं है। हम लोग सोच रहे फिर से ऐसे नया बना था, फिर से नया से सोच रहे हैं और बेटर बने बेटर बने।
नगर निगम की उदासीनता कहे या वार्ड पार्षद की लापरवाही और अनदेखी, जो इस पार्क ने अपनी पहचान ही खो दी है, क्योंकि सरोहर धरोहर के तहत पार्कों के संधारण की जिम्मेदारी निगम प्रशासन की ही बनती है। तो ज़रूरत है इस ओर ध्यान दिया जाए और पार्क का सौंदर्यीकरण किया जाए। क्रेनेसियन news के लिए प्रवीण मिर्जे की report.